मारूती सुजु की बैगनार भारत की सबसे पोपुलर हैज बैग कारों में से एक है मिडिल कलास के परिबारों में सबसे ज़दा बैगनार की डिमांड है अब जल्द ही बैगनार का नया रूप सामने वाला है Toyota की branding वाली नई बैगनार को हाल ही में टेस्टिंग के दोरान देखा गया था Electric बैगनार के look में बदलाव देखने को मिल रहा है इस electric car को किस नम से company पेस करेगी इसका पता भी नहीं चल पाया है Car के Toyota पर Toyota की branding देखी गई है Toyota ने car के exterior में काफी बदलाव किया है इसके front को पुरी तरह से बदल दिया गया है जिसमें एक पतली grill सामिल है जो की turn indicators के रूप में नजर आती है इस नई Toyota में front और rear bumper को update किया गया है आपको पता दे इस Toyota के वैज वाली मारूती बैगनार को कई बर testing किया जा चुका है इसके front और rear look मौझूदा बैगनार से बिलकुल अलग है Toyota की यह बैगनार पुरी तरह से एक electric car होने वाली है साल 2018 में मारूती सुजुकी ने अपने वैगनार हैज बैग के 50 पर उटो टाइप बनाए थे कैसा होगा इसका engine Toyota की वैगनार में engine को लेकर के पता नहीं चल पाया है अभी तक मौझूदा वैगनार में दो engine option एक लिटर और डे लिटर मिलते है और ऐसे में उमीद जाता है जारी है कि Toyota badge model में भी यही setup मिल सकता है petrol के अलावा CNG में भी वैगनार उपलब्द है मौझूदा वैगनार के एक लिटर तिन सिलेंडर petrol engine 60 bhp और 90 nm का torque जनरेट करता है जो कि 1.2 लिटर engine 82 bhp और 113 nm का torque पैदा करता है engine को 5 speed manual के साथ 5 speed amt transmission के साथ जोड़ा गया है आपको पतादे मारूती सुजी की बैगनार पहली बार 18 सितंबर 1999 में लंच की गई थी तब से लेकर अब तक कई बार मारूती की इस car का लुक बदल चुका है पिछले 20 सालों से एक डिमांड बने हुई है को पतादे इसकी एकसे सुरूम की कीमत 4.5 लख रूपी है आपको पतादे इससे पहले Toyota मारूती बलेनो को Toyota गलेंजा नाम से पेस कर चुकी है Toyota गलेंजा देखने में बलेनो जैसी है इसके फ्रांट में 2S lot 3D surround chrome grill दी गई है कार में डैमांड कोट अलाय हुई है जिस पर Toyota का भैज लगा हुआ है दोस्तों यह जनकारी आपको कैसी लगी कमेंट जरूर कीजी और इस जनकारी को ज़्यादा से ज़्यादा लोगों के पास फैल आईए और ऐसे यह रूचक और मजदार कबर सबसे पहले पाने के लिए Sunstar Hotline को सबस्क्राइब जरूर कीजी मिलते हैं एक और अगले वीडियो में धन्यवाद